दोस्तों कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diplomaholders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं national institute of technology Tiruchirappalli की तरफ से जूनियर रिसर्च फेलो और प्रोजेक्ट एसोसिएट वन पोस्ट पर वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर Civil इंजीनियर Eligible रहेंगे, आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्जाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फीस लगेगी। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप Telegram चैनल और Whatsapp Group को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका NIT Trichy department of civil engineering की तरफ से 6 जुलाई को जारी किया गया है। आगे आपको बताया है application are invited from Indian nationals only for JRF project associate one as per the details given for research project under the principal investigator doctor R Senthil Kumar, department of civil engineering. अब बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। यहाँ पर आपके किस प्रोजेक्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है, कौन सी एजेंसी इस प्रोजेक्ट को फंड दे रही है, किस पोजीशंस पर आपकी वैकेंसी रहेगी, क्वालिफिकेशन यहाँ पर आपसे क्या मांगी गई है, सैलरी यहाँ पर आपको क्या मिलेगी और सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका कैसे रहने वाला है। बात करें आपके नेम ऑफ पोजीशंस के बारे में तो पोस्टें यहाँ पर आपकी जूनियर रिसर्च फेलो और प्रोजेक्ट एसोसिएट वन के लिए रहने वाली हैं। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में आपको बताया है अगर आपने बी बी टेक किया है Civil इंजीनियरिंग में किसी भी ए आई सी टी या फिर M H R D recognise institute या यूनिवर्सिटी से, और इसके साथ ही आप लोगों ने एम ई एम टेक किया है स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बात करें आपके पे लेवल के बारे में, अगर आप गेट क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं तो पहले और दूसरे साल में सैलरी यहाँ पर आप लोगों को इकतीस हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलेगी और तीसरे साल में सैलरी यहाँ पर आप लोगों को पैंतीस हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलेगी। और ऐसे ही जो लोग यहाँ पर विदाउट गेट के अप्लाई करना चाहते हैं, इन लोगों को सैलरी यहाँ पर दो साल तक पच्चीस हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलेगी और तीसरे साल में सैलरी यहाँ पर आप लोगों को अट्ठाईस हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलेगी। इनिशियली अपॉइंटमेंट यहाँ पर आपकी तीन साल के लिए रहेगी, बाकी इसे आपकी परफॉर्मेंस और रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे आगे एक्सटेंड किया जाएगा। अगर आप इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको जाना है हमारे Telegram चैनल पर। वहाँ से आपको ये वाला एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर आपसे आपकी बेसिक डिटेल्स मांगी गई है, जैसे यहाँ पर आपको अपना पासपोर्ट साइज़ का फोटोग्राफ लगाना है, नेम लिखना है, नेशनलिटी, आपकी लोकल लैंग्वेज कौन सी है, जेंडर लिखना है। ये सारी जानकारी आप लोगों को यहाँ पर बहुत अच्छी तरीके से फिलअप करनी है। और इसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको आपको सेल्फ टेस्ट करना है, एक सिंगल पीडीएफ बनानी है और आपको भेज देना है इनकी इस ऑफिशियल ईमेल पर।
ये काम आप लोगों को कर लेना है 31 जुलाई को शाम के साढ़े पाँच बजे तक। जैसी भी जानकारी आप लोग यहाँ पर अपने एप्लीकेशन फॉर्म में प्रोवाइड करेंगे, उसी के हिसाब से यहाँ पर आप लोगों को शॉर्टलिस्ट करके 11 अगस्त को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो जो लोग भी इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर ज़रूर अप्लाई करिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका thank you, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। सिविल इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।